हेलो बच्चो मैंसेल फानकाजी वेलकम तू माइ यूट्यूब चैनल आज जो मैं आपसे टॉपिक डिस्क्स करने आया हूं वह है सेमिकनक्रिक डिवाइसेज ये टॉपिक 12 वाल के लिए इंपोर्टेंट है एंड बीटेक बीसी फॉर्स्टेयर स्टुडेंट्स के लिए इसमें आप समझें मेली फोकस करने वाला हूं कंसेप्स और फंडामेंटल पर बचो मेरा ऐसा मानना है कि अगर आपके कंसेट्वें फंडमेंटल स्टॉव होंगे तो कहीं न के आपका सब्जेक्ड में इंट्रेस आएगा अगर आपका सब्जेक्स आयागा तो आप खुच ठैन थिंक और आपके अगरुट्वे किल अगरुटी में इंटले टर वात इंटल्य करने अगरुट्वानेट्र में ऐसाला है विधी अगरुट्व श्युक्ति ओंधू कर्व हो टापके रिच तो बिफोर उनको सबसे पर पधाले करनी पड़ेगी एअलेक्ट्रीज़ इं तरम्स, जो पarticular term में आपिने बातबर सुनी एक ठांचक्स, सुनीगलनिक गयजित इर भनेते हैं, जो सुना हो वह सुना हो हैं, उनकों बोलते हैं, electronic devices the devices in which conduction can be controlled are called electronic devices and the study of such devices is called electronics मतलब, बच्चों, electronics वर्ड आते ही being science student, आपके दिवाब को सबसे पहले क्या क्लिक करना चाहिए सर कहीने कहीं devices है और उनका हम conduction control कर रहे है अगर आप किसी device का conduction control कर सकते हो अगर किसी device का आप conduction control कर सकते हो वो क्या लाता, electronic devices देखी, conduction control, electronic devices है मुँगो बोलते हैं तो, अग सबसे पहले जो हम electronic device, फर्स electronic device जो हम उस करते थे वो था आपका vacuum tubes मतलब कहीन न कहीं है तो इलेक्टोंड डिवाइस ना, तो दिमाग में क्लिक वही करेगा कि सर, हमको इस डिवाइस के अंदर, vacuum tubes के अंदर, conduction को control करना है, यह देखी, चोटा सा डिग्राम न आपके ता शेर करता हूँ, vacuum tubes का बच्वो, vacuum tubes vacuum बोला है, कि यह जो glass tube इसके अंदर आपने air को, there is no air इसमें क्या है vacuum, that's why it is called what? vacuum tubes देखी यहां पे, दो आपने इलेक्टोड लगा रखे, एक आपका cathode है, negative, एक आपका anode है, positive, that is connected to positive of a battery तो दो आपके बास इलेक्टोड हो गए हमने यहां पे क्या कर रहा है, cathode से हम इलेक्टोड को emit करा रहे हैं, अब electron पे negative charge होता है anode आपका positive होता है तो अगर आप cathode से electron का emit कराएंगे, तो anode उनको attract करेगा, तो समझी बच्चो माल लिजी, मैंने 10 electron, कितने 10 electron, cathode से मैंने emit करा है, 10 electrons हमने cathode से emit करा है वो electron anode collect करेगा तो इस wire के अंदर आपको conduction मिलेगा due to 10 electrons अब हम डिजाइन करें electronic devices, तो कहीं दके conduction को आपको control करना है, देखे में conduction कैसे control करता हूँ, बुकियाँ यह जो, यह भी electrons है, सम प्लेट्स इंप मैंने voltage लगा राख है, control voltage, यहां जो voltage लगाता हूँ, that is called what? control voltage, दिखा है, positive है देखे, conduction कैसे control होता है 10 electron आपने emit कर रहा है थे, अब यहां पर positive लगा के, positive electron का trade करेगा, माल दीजी बच्चों, assume करते हूँ, 10 में से 2 electron का चले गए, positive के पास 10 में से 2 electron positive के पास चले गए, control plate के पास तो अब 8 electron ही पहुचेंगे न, 10 में से 2 गए तो 8 electron पहुचेंगे आपे तो अब इस wire में conduction आपको मिलेगा due to 8 electrons, मतलब पहले conduction था due to 10 electrons, अब आपने conduction को control के आए, अब आपको conduction मिल रहा है due to only 8 electrons मतलब आपने conduction control करा है इस vacuum tube की कुछ drop है कि अभी market में outrate हो गया, यह use नहीं करते है, तो क्या drop है कि पहला जो आप glass tube यूज कर रहे हैं, इसका size बहुत बड़ा है साथे साथ, electron emit कराने के you need high voltage, मतलब power requirement जादा है, तो अब हम vacuum tubes क्यों ने यूज करते हैं, because of high power requirement and the large size अब जो हम यूज करते हैं, इस electronic device हम क्या यूज करते हैं, semi conductor मतलब, कहीं नहीं करी semi conductor में भी आपको conduction को control करना है बचो समझे, हम electronics पढ़ रहे हैं electronics के अंदर हमारा जो devices हम design करने वाले हैं, उसमें आपको specially 3 चीजों का अच्छे से ध्यान दखना है इन 3 चीज पे आपका electronic device वर्क करेगा मैं के example इतना को समझाने के लिए मानलो आपने को electronics कोई product कुछ electronic device आपने भी बनाया मैंने भी बनाया, हम दोनों कौन है, manufacturer आप भी कुछ product बनाते हैं, मैं भी product बनाता हूँ आपने product बनाया, same specification का product मैंने भी बनाया लेकिन आपके product और मेरे product में क्या difference है मेरे product का size बहुत कम है आप समझते हैं, यह आप बड़ा सारा computer लेके घुम रहे हैं और उसी specification उतनी features का मैं अपने पास चोटा सा mobile लेके घुम रहा हूँ तो मेरे product बहुत handy है, तो आपका product market से out हो जाएगा प्लीज डिजाइन करते वाग, size का ध्यान रखे, size small रहेगा electronic devices के अदर, second, आपने, मेरा product चोटा था, आपने अपने product का size change करा, modify करा, आपसे compete करने के लिए, क्योंकि अप तो same हो गया, आपका product मेरा product same हो गया, size भी same हो गया, तो आपसे compete करने के लिए, मैंने अपने particular electronic device की power requirement कम कर दी, मतलब आपका power consumption ज्यादा होता है आपके product मेरे product power consumption कम होता है, यह मेरा product market में dominate करेगा, आपका product market से फिर out हो जाएगा, तो second parameter, जो आपको ध्यान में रखना है, वो क्या है, power consumption should be small, very small, third parameter, आपका product, मेरा product, मालेज़े same size का है, दोरो same power consume करें, now the final point is what, efficiency, जिसके efficiency, जिस product के efficiency ज्यादा होगी, वो market में dominate करेगा, बाकी market से out हो जाएगे, तो dear electronic devices बनाते वाग, प्लीज इन तीन चीजों का ध्यान रखेगा, चली बच्छो, आगे बढ़ते, हम लोग discuss करते सेमी कंड़क्टर डिवाइसेज, सेमी कंड़क्टर के अंदर अपन नेक्स अपी कोटाते, energy band diagram बस ध्यान लखेगा, semiconductor मतलब हम वो devices बनाने जिसमें आप conduction कर सकते, चली बच्छो आगे बढ़ते, energy band समझाने के लिए, energy band क्या है, energy band diagram का representation, जो होता है, representation वो क्या है, समझ नहीं के लिए, हम लोग की काम करते हैं, हम लोग एक silicon, silicon item लेके चलते हैं, जिसका atomic number है, आपका 14, और silicon का atomic configuration होता है, 284, ठेके, अब इसको हम लोग represent करते हैं, इस silicon item को हम लोग represent करते हैं, इसके electronic configuration से, मालने जी बच्छो ए नूक्ले से, positive charge, 284, मतलब यह आपका 1st orbit, यह आपका nucleus हो गया, यह आपका 1st orbit, 1st orbit में आपके पास 2 electron आएंगे, 2nd orbit में 8, 8 electron आएंगे, यह आपका 2nd orbit, और जो आपका 3rd orbit है, that is also called what, valence shell, valence orbit, right, तो जो आपका valence shell है, valence shell में आपके पास 4 electron आएंगे, यह आपका 284, electronic configuration, diagrammatic form में बन गया, अब देखी बच्चो, हम लोग energy band discuss कर रहे है, समझे, word band क्या है, हर electron, हमको बता है, हर electron की एक particular energy होती है, in a given shell, तो मैं assume करता हूँ, खाली आपको सम्झाने की कुछ data assume कर रहा हूँ, मानने जी बच्चो, इस electron की energy 1.6 electron volt, assume कर रहा हूँ, अगर इस electron की valence shell के energy कीती है, 1.6 electron volt, तो उस energy को मैं represent करता हूँ, line से, किस represent करता हूँ, a single line, यह जो मिने line draw करी है, यह इस electron की energy की show कर रहा है, जो कि मल्यूम कर रहे, 1.0, 1.60 electron volt, ऐसी बच्चो इसकी भी कुछ energy होगी दूसरे electron की, मानने के सर इसकी energy 1.59, तो उसको भी हम line से draw करते, line से show करते, यह जो line है, यह show कर रही है, दूसरे electron की energy, ऐसी एक और electron है, मानने थे उसकी भी कुछ energy है, 1.58 electron volt, तो बच्चो जब आप एक silicon का पूरा crystal लोगे, crystal में खूप सार atoms होंगे आपके, और हर atoms के वापस valence electron आएंगे, तो dear, जब आप हर valence shell, हर valence electron को represent करोगे, उसके energy से, और energy को किसे show करें, lines है, तो बचाँ, यहाँ पर खूप सारी lines बन जाएंगी, खूप सारे valence electron, तो खूप सारी line ड्रोग करें होंगे, अब, the collection of all such lines, इन सारे energy lines, इन सारे energy levels है, इन collection को हम बोलते है, band, band मतलब समू, group, तो band, किसका band है, किसका group है, sir, it is a collection of all lines, that represent what, energy of valence electron, electron, तो, क्योंकि यह सारी lines, valence electron की energy है, that's why, this band is called what, valence band, तो बच्चों, जब भी आप यह, यह पूरा term सुनेंगे, valence band, तो उससे हम लोग क्या attribute करेंगे, कि sir, band मतलब हम, energy levels की बात कर रहे, कौन से energy levels, sir, खूब सार energy levels है, मतलब band, वो energy level क्या represent करें, sir, वो energy level, electrons, valence electron की energy को represent करें, that's why, they are called what, valence band, clear है, बच्चों, अब देखो, मान लो, इस atom को मैंने energy दी, maybe in the form of light, यह energy लेके, आपका electron free हो गया, यह होता है, बच्चों, valence electron है, आपने energy दी, electron आपका free हो गया, तो यह electron को, अगर मैं energy level से show करूँगा, तो इस electron की energy की level यह रहा, यह रहा, यह रहा, आपका वो electron, जिसके energy थी, 1.60 electron volt, assume करते हैं, मैंने electron को energy दी, 3 electron volt, कितनी energy दी, 3 electron volt, तो इस electron के पास, अल्रेड़ी मीटा कितनी 1.60 electron volt energy है, आपने, in the form of light, 3 और देदी, तो 1.60 में 3 अड़ कर दू, अड़ होने के बाद, अब इसके energy के level उपर shift हो जाएगा, बढ़गी ने energy, पहले से 1.60 आपने 3 और देदी, तो energy बढ़गी, अब energy क्या हो गई, 1.6 प्लस 3 और add कर दी, तो सर इसकी energy हो गई, 4.6 electron volt, ऐसी बच्चों, जब आप light energy दोगे, तो हर electron energy एब्सॉर्ब करके उपर जाएगा, तो उपर भी अलगले बैंड मेनेगा, मालो इसको देते हो, उसको देते हो, किसे और को देते हो, free electrons, क्योंकि आपके energy दी बाद, आपकी ने जो energy दी, उसके बाद आपका electron free हो गया है, तो ये energy level किसको represent करेंगे, free electrons की energy level को, तो उपर भी खुब सार energy level बन गए, उनको भी आप, group of energy level is called what, band, band word नीचे भी आया, band word उपर भी आया, लेकिन नीचे energy किसकी थी, valence electron की, इसलिए आप उसको बोल दिया, valence band, उपर energy किसकी है, free electrons, free electrons, move कर सकता है न, अगर free electron, आपने electron free कर दिया, move करेगा, that means, it will show what, conductivity, that's why this band is called what, conduction band, तो conduction band, जब दी आएगा, आपके दिमाह में क्या चीज़ strike करेगी, क्या चीज़ click करेगी, हाँ sir, conduction band मतलब हम उन electrons के energy levels की बात कर रहे हैं, जो कि free है, और फ्री है, तो conductivity शो कर सकते हैं, that's why, conduction band, और बच्चो, ये जो gap है, sir, valence band में इतनी energy थी, energy देने के बाद, उसके energy इतनी हो गई, तो कितनी energy आपने एट की, 3 electron volt न, तो this gap is called what, energy gap, तो what is the physical significance of energy gap, sir, energy gap ये प्रिप्रेजन करता है, sir, आपको कितनी energy देनी, electron को, जम कराने के लिए, free कराने के लिए, या टेक्निक लिए बात करे, sir, आपने electron को कितनी energy देनी ताकि वो जम कर पाए, from valence band to conduction band, so this is what, 3 electron volt, जो भी मैंने आपको सामने example है, उसमें पने क्या यूश किये, 3 electron volt, तो थोड़ा band, energy band diagram, clear है आपको, एक short पे recall कर दू, sir, electron valential band, it's part of anence band, आपने energy दी, that is called energy gap, energy दे कि electron free हो गया, now it is a part of conduction band, अब वो conductivity शो करेगा, चली बच्चो, अजूम करते हैं, यह जो चार electron है, अब हमको पता पढ़िया, sir, यह electron उपर गया है, आपके energy देनी से, यह electron उपर गया है, जैसे electron पेटा उपर जाएगा, तो क्या छोड़ जाएगा, पीछे, vacancy, एक vacancy, यह जो आपकी vacancy है, इस vacancy को, हम बोलते हैं, होल, क्या बोलते हैं, बच्चो, होल, पैकिन से को उपर नाम दे रहा है, होल, अब यह चार electron, valence electron कहा लाई कर रहे, अब हमको पता है, sir, they are part of what valence band, तो sir, these electrons are part of what valence band, आपके energy देनी के बाद, electron free हो गया, free electron कहा रहता है, conduction band, माद गलाब, एक atom का यह status है, किसका एक electron आपके free करा रखा है, और crystal के अंदर कहा है, खूब सार atoms है, किसी crystal में क्या है, खूब सार atom है, तो बच्चो, खूब सार atom है, तो सारे atoms मिलके क्या बना रहे होंगे, silicon का crystal, यह मैंने क्या बनाया है, silicon का crystal, अब इस crystal पे, इस पूरे crystal पे, हम लोग apply करते हैं, बैट्री का potential, जहां positive है, because of this positive, यह the face of this crystal, यह वाला face पे higher potential आएगा, इधर बैट्री का negative है, तो इस पे आएगा आपका lower potential मतलब negative, तो आपने पूरे crystal पे, एक तरफ higher potential, एक तरफ lower potential दिया, अब क्या होगा, और यह electron free भी है ना, इना conduction band electron free होता है, तो पेटा positive लगाते हैं, यह electron दोड़ जाएगा, यह electron तो दोड़ जाएगा, मतलब, सर, conduction band में electron free होता है, वो आपका अराम से move करेगा, और इस शो आप conductivity, फिर, यह electron उपर चला गया, अब force, पेटा बच्चों, यह positive, इन electron भी force लगाएगा, लेकिन नीचे वाले सारे electron को, तो nucleus ने positive, being positive, electron being negative, nucleus ने electron को बांद के रख रखा है, यह move नहीं कर सकते, आप में को रस्टी से बांदो, इससे यहाँ पे, दिवार से, और आप बोलो आप चलो, मैं चलूँगा कैसे, रस्टी के जिसे मैं नहीं चल पाऊँगा, पासवन नाती है, तो यह सारे electrons तो बंदे में है, लेकिन आप इस particular region को देखो, इस electron को यह positive खीच रहा है, और इसके ठीक आगे क्या है vacancy, तो वेकिन्सी होने के कारण, यह positive यह electron, इस positive के वज़े से आगे की तरफ मूँ करेगा, आगे आपके vacancy थी, तो यह electron थोड़ा सा आगे shift होगा, इंद वेकिन्सी, तो डियर जैसे यह electron इदर आएगा ना, electron यहां के बैठेगा, अब यह जो वेकिन्सी यहां थी न, electron के इदर आने से, यह वेकिन्सी अब उदर shift हो जाएगी, फिर वोई गे, positive को, अब यह positive विसे electron को खीचेगा, अब इस electron के ठीक आगे एक vacancy आगे है, तो यह electron वापस उस vacancy में गिरेगा, electron को जाते ही, यह आपके vacancy उदर आगी, तो इन vacancy को हम क्या बोलते है, तो हमको ऐसा लगता है, it appears, कि sir, यह vacancy उदर move करी, लेकिन बच्चों ध्यान लखना, vacancy को हम क्या बोल रहे है, तो हम define यह करेंगे sir, in valence band, आपके holes, move करते है, in valence band, कौन मूँ करता है, holes मूँ करते है, और जब भी में बोलूँगा na, movement of holes, हमेशे जान लखना बच्चों, जब भी में बोलूँगा, movement of holes, in holes का movement, movement of holes, का मतलब क्या होगा, sir, movement of, electron, in valence band, तो देखिए, जैसी word आया आपके सामने, movement of holes, तो movement of holes, आते हम के अंटिपेट करेंगे, movement of electrons in valence band, क्या चीज़ क्लिक करने चाहिए, कि सार, उपर भी electron, बोलू कर रहे हैं, नीचे बोलू कर रहे हैं, नीचे जो electrons, वेकेंसी में मूँ कर रहे हैं, वेकेंसी में दिर दिर किसा करें, उस movement का हमने नाम करेंगे है, तो holes practically उच है नहीं, मतब physically कुछ है ही नहीं, holes, वो तो खालिक वेकेंसी है, लेकिन उसको भी अपने नाम करेंगे रहा है, holes, आप समझो बटा, very important and very interesting, सार जब कुछ ही नहीं तो आपने उसको नाम होल क्यों दिया, सेम नहीं है, दोनों की mobility, mobility अब अब एबिलिटी डू मूव, उपर वाला electron free है, वो फट से दौर लगा लेगा, free है ना, उसको नुक्रेस ने पकड़ दोना लगा है, वो तो free है, फट से दौर लगा लेगा, लेकिन बिचारे, वो एलेक्रोन जो वैलेंज बैंड है, वो एलेक्रोन जो आपके वैलेंज बैंड में, उनको तो नुक्रेस ने पकड़ डखा है न, वो तो विचारे खड़े में गिर गिर के आगे बढ़े है, सरक रहे, रेंग रहे है, तो उनकी mobility कम होगी, आपको बास सब्सक्राइब आती है, तो हमेशा ज्यान रखना कि सर, mobility of electron in conduction band is greater than mobility of holes in balance band, सर, उपर electrons की mobility ज्यादा है, नीचे electrons की mobility, काम है और नीचे वाले electrons की mobility को हम बोलते है, mobility of holes, तो holes वर्ड फिर बोलों डियर, don't get confused, जब भी वर्ड आता है, mobility of holes, holes का movement का मतलब भी movement of electrons है, लेकिन कौन से electrons, जो balance band में खिस रहे हैं, उनको हम बोलते है, mobility of holes, बास सर्ण में आती है, और एक सीज और, अगर आपको यहां से दिख रहा होगा, सर, electron उधर जा रहा है, मतलब जो आपका electron है, उसका flow of direction इधर है, तो हमको पता है, अगर electron उधर जा रहा होगा, तो current का direction, convention उल्टा है, तो current का direction की बात करूँगा, तो current का direction उल्टा हो जाएगा, और valence band में देखूँगा, तो ऐसा लग रहा है, sir, holes ऐसे जा रहे है, वो vacancy ऐसे बूग कर रही है, तो in terms of holes बात करूँगा, तो it appears कि सवर hole उधर जा रहे है, तो electron का direction इधर, तो current का direction उल्टा, जो current का direction है, वो ही दिख रहा है, diagram के अदर, वो ही आपके, holes का direction भी है, तो अगर holes की direction की बात करूँगा, तो उसका direction भी, सेम होगा, तो पूरे chapter कर दा, जो शॉट में अगर जो टॉपिक में डिस्कूद किया, है, जिसको हम बोलते है, होल्स, आपको clear है, नीचे एक vacancy चोड़ जाता है, जिसको हम बोलते है, होल्स, तो conduction में आपको electron मिलेंगे, valence band में आपको holes मिलेंगे, और holes क्या है, जैसे आप movement कराऊगे, potential लगाऊगे, electron conduction band में free ता, फट से दोड़ लगा देगा, इसलिए उसकी mobility जादा होती है, valence band के अंदर भी electron मूँ कर रहे है, लेकिन वो nucleus के force of attraction से बंदे वे है, तो उनकी mobility कम होती है, इसलिए always mobility of electron is greater than mobility of holes in valence band, सलिए बच्चो, next topic लेते, classification of solid, अभी तक हम लोग क्या discuss कर चुके है, हम लोग semi-connector discuss कर रहे थे, जिसमें हमने electronics discuss किया, कि servo devices, जिसमें हम लोग conduction को control कर सकते, फिर हमने energy band diagram देखा, energy band diagram में दो हमने band देखे, valence band, conduction band, valence band मतलब, जब तक electron अपने valence shell, it is part of valence band, free होने के बाद, तो चला जाएगा आपका conduction band में, तो यहाँ पर classification of solid, तीन तरह के हम लोग discuss करने माले, conductors, semi-conductors and insulator, conductors, क्या होते हैं, हमको पता है, conductors वो होते, जिनके जो valence electron होते, almost free होते, सब्सक्राइब, अगर electrons है, अगर electrons है, valence shell में, तो अगर electron आपके free है, तो अगर मैं energy band diagram, बनाऊं, conductors का, तो बच्चों, यहाँ पर आपका conduction band, और valence band के बीच में होगी, o-lapping, o-lapping क्योंगी, क्योंकि sir, valence electron है, तो इस पार्ट ओफ वेलेंस band, और वो electron free है, तो इस अगर आपका, conduction band, तो सबसे पहले चीज जो आपको यहाँ पर मिलेगी, वो क्या मिलेगी आपको, overlapping, जबकि semi conductor की बात करूँ, तो there is no overlapping, conduction band, और valence band में, there is no overlapping, means, जो valence electron है, semiconductor के, जो valence electron है, semiconductor के, वो free नहीं है, उनको free करने क्लिए, आपको इतनी, this is what energy gap, यह क्या चीज है बच्चो, energy gap, आपको इतनी energy देनी पड़ेगी, ace of the order, 3 electron volt, जैसे silicon की बात करूँगा, तो 1.1 electron volt आपका energy दोगे, तब जाके electron free होंगे, और insulator की बात करूँगा, तो इतनी gap और बढ़ा देना, और जादा energy, आपको इतनी इतनी energy देनी पड़ेगी, तो हम इसको यूज नहीं करते है, एससे चंडेक्टिटिटिए हम उसको यूज ने करते हैं कि इसके एनरजी रिकॉर्मेंट बहुत जादा है तो हम मेली इन दो को कंपेर करने वाले तो सर यहां पर ओरलैपिंग होती ही चंडेक्शन बैंड वैरेंश बैंड की यहां पर सर देज नो ओरलैपिंग और यहां पर भी दिर इस नो ओरलैपिंग दिर इस नो ओरलैपिंग ओई ठीक है अब देखो बैटा कैसे कंपेर करेंगे राइट तो कहीने कहीं टॉपिक डिसकस करते वेक्ट हमको यह पता पड़ेगा कि आपकी पूरी लेक्रोनिक इंडिस्टी के अंदर वाई वी अलवेश लुए सेमी कर्दॉबर को इस यह पता पड़ेगा समझते हैं मानी बच्चो आपने कोई डिवाइस बनाए अब डिवाइस आपने कोई स्धूजी घैका कुछ में बनाया आपने तो हमको पता है कई नेडिस्टील जो फ्लो करते या कोई बीए ट्रांस्मिशन होगा तो system में current फ्लो करेगी, करेगी हार electron device में current फ्लो करेगी, और जब किसी device में current फ्लो करेगी तो heating effect of current अगर current फ्लो करेगी तो heating effect of current से की बच़े से आपका वो device गरम होगा, मतलब temperature बढ़ेगा तो देखते हैं अगर device conductor का बनाओ, तो temperature बढ़ने से क्या effect आएगा अगर device में semi-connector से बनाओं तो temperature बढ़ने से क्या effect आएगा चलिए देखते हैं बच्चों यहाँ पर temperature बढ़ा आप समझो sir conductors के अंदर वैसे खूब सारे electrons से जो आपके free थे खूब सारे electrons से जो free थे अगर आप temperature बढ़ाओगे तो कहीं न कहीं temperature बढ़ाने से system वाइबरेट करता है मतलब thermal energy कि जैसे आपके system क्या gain करेगा kinetic energy तो आप temperature बढ़ाओगे dear तो कहीं न कहीं system वाइबरेट करेगा आपके electrons या items वाइबरेट करेंगे आपका vibration बढ़ेगा जब वाइबरेट करेंगे तो आपस में उनका collision बढ़ेगा अगर electron आपस में टक्राने लगेगे तो कहीं न कहीं उनकी conductivity कम होगी कॉष्य का मोरी उसका उल्टा क्या होता है थिस्टीव टेजित उल्टाके बड़ेंगी पास सब्सक्रे आते हैं तो कंड़स गंड़न कि उसको x बात करें जुआ सका अगर मैंने इसकुद को स्टेश उल्मकिफश रॉत करना 요रा की तो कंड़क्टर करनी करेगी तो उसका temperature बढ़ेगा, temperature बढ़ेगा, तो temperature बढ़े system वाइबरेट करेगा, खुब सारे electron है, क्योंकि के conductor में almost सारे electron क्या होते हैं, free होते हैं, अगर, बच्चों मान लो, मैं ऐसे आपको समझाओ, एक room है, एक room के अंदर, maximum 10 बंदे अराम से move कर सकते, अब आपने उस कमरे के अंदर 100 बंदे भर दिये, तो बच्चों, वो 100 बच्चे, जब 100 बंदे जब move करेंगा, कमरे में आपस में टकराएंगे, क्योंकि इसलिए, सर कंड़क्टर के अंदर खूब सारे free electron से, temperature बढ़ाने से vibration बढ़ा, अब इतने सारे free electrons जब vibrate करेंगे, तो आपस में collide करेंगे, collision के कारण, कहीं नगी आपके conductivity कम होगी, और कनेक्टी कम होगी, तो resistivity बढ़ेगी, तो आप इन दो चीज़ को देखो, कि सर कहीं नगी temperature बढ़ाने से, resistivity क्या हो रही है, temperature बढ़ाने से resistivity बढ़ड़ी है, इसको बोलते है, PTC मतलब, positive temperature coefficient, क्या बोलते हैं इसको positive temperature coefficient, positive क्यों, positive word कहा सा है, यहा सा है, एक को बढ़ाने तो दूसरा बढ़ा है, इसको बोलते है positive, अगर एक को बढ़ाने से दूसरा कम होता तो उसको क्या बोलते है, negative, तो यहाँ पे, sir, conductors का drawback, yes, this is the drawback of conductor, जिसे करनम conductors को, semi conductors को हम लोग electronics में use नहीं करते हैं, क्या, sir, अगर conductor का, मैं को electronic device conductor से बनाऊंगा, तो operation में आते ही, वो गरम होगा, temperature बढ़ेगा, temperature बढ़ने से, उसका resistance और बढ़ेगा, resistance और बढ़ेगा, तो resistance बढ़ने से, जो आपकी current flow करेगी, तो उस resistance के across, आपका energy loss बढ़ जाएगा, मतलब DR, यहाँ पर में energy दूँगा, वो maximum energy तो heat के फॉर्म में lost हो जाएगी, आपने system के operation के लिए आपके energy दी, लेकिन temperature बढ़ने से, temperature बढ़ने temperature बढ़ने से, temperature heat और बढ़ने की, heat और बढ़ने की, तो दिने तरे temperature और बढ़ने जाएगा, तो सारे, सारी की, सारे energy तो आपकी heat के फॉर्म में lost हो जाएगी, इसलिया हम conductor को prefer नहीं करते, then we have what, semi-connector, आप सुझो semi-connector prefer क्यो गरते, same case, यहाँ तो तो यहां पर अगर आप temperature बढ़ाते हो या even room temperature भी लाते हो तो temperature के उच्छे से some of the electrons जो कि पूरा खाली था इक अब यहां पर एक लड़का आएगा दो बंदे आएगे तीन बंदे आएगे जैसे बंदे बढ़ते जाएंगे तो conduction भी बढ़ेगा तो यहां temperature बढ़ाने से क्या होगा electron जम करेगा valence band से conduction band जम करने से क्या होगा concentration of electrons बढ़ेगी जितने ज़्यादा charge conduction band में move करेंगे उतना ही आपकी conductivity भी यहां पर बढ़ेगी समझना electrons तो यहां पर भी थे और यहां भी temperature से electron आ रहा है लेकिन वहां पर temperature की वज़े से electron इतने जादा हो रहे है कि उनमें collision जादा हो रहा है इसलिए वहां पर collision भी कारण आपका conductivity कम हो रही है जबकि यहां पर temperature बढ़ाने से concentration बढ़ी है इसलिए यहां पर हम बढ़ाने से एंटीसी एंटीसी मीन्स वाट negative temperature coefficient तो बच्चो हमको सबसे important चीज आज एक important information मिली है आपे की sir semiconductor the entire electronics is based on what semiconductor या semiconductor are the building blocks of what electronics why? क्योंकि sir अगर आप semiconductor को use कर अगर आप semiconductor use करोगे तो कही न कही operation माने के बाद अगर temperature बढ़ता है तो resistance कम होगा अगर resistance कम होगा तो resistance के across होने वाले losses भी कम हो जाएंगे very interesting तो इसलिए हम लोग semiconductor prefer करते तो हमारा answer why we prefer semiconductor because of NDC अब बच्चों के दिमा में question आता है sir यहाँ पर भी gap था आपने temperature देखे electron को जम कराके connectivity बढ़ा दी तो वैसे ही insulator के अंदर भी आप temperature मतलब energy देखे electron को जम कराके connectivity बढ़ा दो ना इसको भी use कर लो तो ऐसा हम नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर energy gap कम होता है मतलब energy की requirement कम रहती gap कम है वहाँ पर energy की जम कराने के energy requirement बहुत जादा है और मैंना उको पहली बता है पूरी electronic devices electronic industry के अंदर अगर किसी device की power requirement बहुत जाता है तो हम उसको use नहीं करते हैं इसलिगे always pay what semiconductor clear